Hello friends, this is Rahul and welcome to JRF Dreamers. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा BEST BOOKS FOR NTA UGC NET COMMERCE special for Hindi medium students. So friends, इससे पहले मैंने एक वीडियो डाली थी जिसके अंदर मैंने यूनिट वाइज बेस्ट बुक्स के बारे में डिस्कस किया था, लेकिन वो वीडियो जो थी वो इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स के लिए थी। तो उसके बाद कुछ क्वारीज आई, कुछ स्टूडेंट्स की क्वारीज आई कि सर हिंदी मीडियम में भी सजेस्ट करें। तो हर एक कमेंट जो होता है वो मेरे लिए वैल्यूएबल होता है। तो उस कमेंट्स के बाद मैंने सोचा क्यों ना मैं हिंदी मीडियम में भी सजेस्ट करूं। ऑल दो मेरी जितनी भी स्टडीज रही है वो इंग्लिश मीडियम में ही रही है, बट मैंने इसके ऊपर रिसर्च जरूर करा है कि कौन सी बुक्स मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूँ, कौन सी बुक्स जो है हिंदी मीडियम के लिए बेस्ट रहेंगी। तो उसी बुक्स के बारे में मैं डिस्कस करूंगा इस वीडियो के अंदर। होप वीडियो आपको अच्छी लगेगी। सबसे पहली चीज तो ये कि आपके पास जितनी भी ग्रेजुएशन की और पोस्ट ग्रेजुएशन की बुक्स हैं, आप उस चीज, उन बुक्स को निकाल लीजिएगा और उसमें से स्टडीज करना, रेदर देन इन गाइड्स के, इन गाइड्स के ऊपर डिपेंड होने के बजाय। ठीक है, ये बुक्स सिर्फ सप्लीमेंट्री बुक्स का काम करेंगी, ऑल्दो इसमें आपको डीपली नहीं मिलेगा। ये मैं आपको पहले क्लियरली बता देता हूँ। जो आपने पहले पढ़ रखा है, जो ग्रेजुएशन बुक्स और पोस्ट ग्रेजुएशन बुक्स आपने पहले पढ़ रखी हैं, उनमें से अगर आप पढ़ोगे तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि उनको दोबारा अंडरस्टैंड करने में आपको प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी। ठीक है, लेकिन आपके पास एडिशनल बुक्स भी होनी चाहिए, सप्लीमेंट्री बुक्स भी होनी चाहिए। एक चीज मैं आपको क्लियर कर देता हूं कि बुक्स के ऊपर खर्च किया गया पैसा एक इन्वेस्टमेंट होता है, एक्सपेंस कभी नहीं होता। तो इस चीज को याद रखना। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, आपके लिए ही फायदा रहेगा। चलिए, तो सबसे पहली बुक, जो सबसे इंपॉर्टेंट बुक मैं आपको कहूंगा, ट्रूमैन्स की बुक। ठीक है, इंग्लिश मीडियम में भी अवेलेबल है, हिंदी मीडियम में भी अवेलेबल है। सबसे पहले हर एक बुक की मैं आपको एक लिमिटेशन बताऊंगा और उसकी इंपॉर्टेंस भी बताऊंगा, मेरिट क्या है। देखो, ये एक ऐसी बुक है जिसके अंदर आपको डिटेल में मिलेगा सब कुछ। ठीक है, मतलब अगर आप कोई टॉपिक पढ़ना चाह रहे हो तो आपको डिटेल में मिलेगा in comparative to other guides. दूसरे गाइड्स के मुकाबले में आपको इसमें जो है डिटेल में मिलेगा हर एक चीज। ठीक है, तो अगर आप एग्जाम से तीन चार महीने पहले कोई बुक खरीदने की सोच रहे हो तो बेस्ट रहेगा आप ट्रूमैन्स की लो। ठीक है, लेकिन इसकी एक लिमिटेशन है। इसकी लिमिटेशन यह है कि आपको पूरी की पूरी यूनिट डायरेक्टली पैराग्राफ में मिलेगी, मतलब कि पॉइंट्स में कुछ नहीं मिलेगा, आपको पैराग्राफ में दे रखा होगा। डिटेल में तो मिलेगा, लेकिन पैराग्राफ में पढ़ने में कहते हैं ना कि थोड़े बोरिंग, बोरियत सी फील होती है कि एक पैराग्राफ दे दिया और आपको कहा कि इसको पढ़ो, तो थोड़ा सा ये चीज इसकी लिमिटेशन में है। ऑल दो बुक अच्छी है, काफी अच्छी बुक है। अगर आपके पास तीन चार महीने का टाइम है एग्जाम को, तो अब मैं कहूंगा कि आप ट्रूमैन्स की बुक लें। तो ये थोड़ी सी कॉस्टली भी पड़ जाती है, थोड़ी महंगी पड़ेगी आपको बुक, लेकिन बुक अच्छी है। बुक तो खैर कोई भी बेकार नहीं होती, कोई सी मर्जी खरीद लो, पढ़ने वाला बंदा सही होना चाहिए, बुक तो सारी अच्छी होती है। ठीक है, उसके बाद बुक आती है अरिहंत की, तो हिंदी मीडियम में अवेलेबल है, इंग्लिश मीडियम में भी अवेलेबल है। अरिहंत की बुक की अगर मैं बात करूं तो ये बुक ट्रूमैन्स के मुकाबले अच्छी है, ठीक है। सबसे खासियत इसकी खास बात यह है कि इसमें यूनिट को चैप्टर्स में डिवाइड कर रखा है, ठीक है। हर एक यूनिट को चैप्टर वाइज डिवाइड कर रखा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि हर एक चैप्टर का एमसीक्यू, प्रीवियस ईयर एमसीक्यू कौन कौन से एमसीक्यू इसमें से आ चुके हैं इस टॉपिक में से, वो भी आपके साथ डिस्कस कर चुका है, रख रखा है इस बुक के अंदर। तो सबसे मेन एडवांटेज इसकी ये है कि टॉपिक वाइज एमसीक्यू आपको पता लग जाते हैं। मान लो कि मैंने कोई टॉपिक पढ़ा, बिजनेस एनवायरनमेंट यूनिट का कोई एक टॉपिक पढ़ा और मैं जानना चाहता हूं कि इस टॉपिक में से किस तरह के एमसीक्यू आ चुके हैं अभी तक, तो वो चीज इस बुक में आपको देखने को मिलेगी। और दूसरी इसकी एडवांटेज ये है कि ये बुक जो है सस्ती है, मतलब कि आपको चार सौ रुपए की रेंज के आसपास ये बुक्स मिल जाएगी, ये बुक मार्केट में मिल जाएगी। लेकिन जो आप ट्रूमैन्स की लेंगे तो ये थोड़ी सी पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ, छः सौ तक भी पहुंच जाएगी, क्रॉस कर जाएगी। तो ये थोड़ी महंगी है और ये थोड़ी सस्ती है। तो ऑल्दो अगर एग्जाम से, लेकिन इसका थोड़ा मटेरियल जो है डीपली नहीं है, ओवरव्यू दे रखा है, मतलब मटेरियल तो है लेकिन एक कह सकते हैं कि एक ओवरव्यू है। तो अगर आप एग्जाम से एक महीना पहले अगर बुक लेना चाहते हैं कोई, तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप जो है अरिहंत की बुक को लें। थर्ड नंबर पर बुक चलते हैं उपकार पब्लिकेशन की। सो, काफी बेस्ट बुक जो है ये मैं मान के चलता हूं। क्यों? क्योंकि इस बुक्स को नोट्स के फॉर्म में दे रखा है। कहते हैं ना कि किसी ने आपको नोट्स बना के दे दिए तो नोट्स ज्यादा बेटर रहते हैं। तो ये बुक जो है पतली सी है, सस्ती भी है, ऐसी महंगी नहीं है, नोट्स की फॉर्म में बुक दे रखी है। अगेन एक लिमिटेशन इसकी है कि डिटेल में आपको नहीं मिलेगा, लेकिन नोट्स जरूर मिल जाएंगे। तो अगर आप सही बुक खरीदना चाहते हैं, मतलब कि एक एवरेजली बुक, बेस्ट बुक, सस्ती भी होगी और एवरेज वे में आपको नोट्स मिल जाएंगे बने बनाए, वो रहेगी उपकार पब्लिकेशन की। तो ये बुक भी आप रिकमेंड कर सकते हैं, अच्छी बुक है, ठीक है। एक लास्ट बुक है आर गुप्ता की बुक, वेल एंड गुड, मैंने इसको इंक्लूड कर लिया है बुक, लेकिन ये इसको मत खरीदना। मेरे अकॉर्डिंग इसको, इसका जो रिव्यू आया है वो काफ़ी अच्छा नहीं रहा है। एक तो इसकी लिमिटेशन ये है कि इसमें डिटेल में नहीं दे रखा, दूसरी बात जो दे रखा है वो मटेरियल कभी उसमें से क्वेश्चन बनता ही नहीं है। कहते हैं ना कि एक मटेरियल का ओवरव्यू दे दिया आपको बस, तो वो बुक है, इसमें आप पैसा लगाओगे भी और उसका कोई आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो ये आर गुप्ता की बुक है, इसको भी अगर आप चाहो तो अगर एडिशनल नॉलेज के लिए ले सकते हो, बट मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इस बुक को ना परचेज करें। तो सबसे बेस्ट बुक आपके लिए ट्रूमैन्स की रहेगी और उपकार पब्लिकेशन की। अगर आप कोई दो बुक खरीदने की सोच रहे हैं और आपके पास टाइम भी है पढ़ने का, तो आप ये दो बुक्स को खरीद सकते हैं। मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए ये बुक जो है बेस्ट रहेगी। सो, ये फोर बुक है जो मैं आपके साथ डिस्कस करी है। ऑल्दो इसके साथ साथ आप अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन और ग्रेजुएशन की बुक जरूर पढ़िएगा, ठीक है। अगर आप JRF के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, अगर आप नेट के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप इन चार में से पढ़ सकते हैं और थोड़ी बहुत नॉलेज आप नेट से भी और मेरी वीडियोस देख के भी ले सकते हैं। Okay, so thank you friends for watching.